आज मैं दिखाने वाला हूँ आपको एक ऐसी चीज जो आपने ना कभी सोची होगी, ना सुनी होगी, ना देखी होगी कभी आपने सुनाए कि गाउं में संडे ब्रंच बफे हो रहा हूँ हमारा ब्रंच बफे रेडी है, ये अल्मूस्ट 10 डिशेज का बफे है तो हाँ जी भाई जाएन, ये ब्रंच बफे वो भी सिरफ 900 रुपे के अंदर और वो भी एक गाउं में पक्की देशी मुर्गी है, जो हम मुर्गे मवाते हैं देरसकोयल खान से और मियावादी से जिसमें मिलेंगे आपको पाए, अचार गोश, देसी मुर्गा, हलवा पूरी, चने, साग, मकई की रोटी, बाजरे की रोटी, पराथे और पता नी क्या क्या चीजें, 10 डिशेज का एक बफे जो गाउं के अंदर हो रहा है और सिर्फ 900 रुपे में असलाम अलीकुम खावातिनों, हजरा शुपैक टीवी की तरफ से आपका मेज़ मारेश सिखबार, फिर से आपके खित्मत में हाजिर है और आपको पीछे जो महाल देखके नजर आ रहा है कि हम लोग कहाँ है, यह क्या जगह है, क्या नहीं है, यह एक बड़ा खुबसूरत गाउं है और पहली बार मुझे पता लगा कि इसलामबाद से सिर्फ 15-20 मिनट की ड्राइव पे एक गाउं में भी आपा सकते है और एक अलग इन्वायरमेंट आपको यहाँ पर मिलता है, गाउं का नाम है शालादिता और शालादिता का एक जो महौल है, और हम यहां पर क्यों आए हैं यहां पर एक नेक्स लेवल एक चीज़ हम लोग आज खाने आए हैं, मैं आपको दिखाऊंगा वह क्या है, यहां से इस गेट के अंदर एंटर होते ही, आपके सारा आपका महमान मेजबान रेस्टोरेंट इसका नाम है, मेन बाके सारा आपको देंगे जी, डॉक्तर असलाम लेकाम, वेलकुम तो इसलाम अबबाद शालादितांगे, वकाद बाकास बाइसलाम यहां है, क्या है, अच्छा जी तो हमारे साथ है इस टाइम पूरी टीम जो महमान मेज मतलब इसलामबाद से सिर्फ 20 मिनिट ड्राइव एक बर्गर सिटी और वहां से इस तरफ आती है मेरा तो पूरा महाल चेंज हो गया है कि यह किस तरह से एक पूरी गाउं की फील है इसकी जरा स्टोरी में जबता ही क्या है स्टोरी स्टोरी स्टार्ट कहां से हुई कि दोस्यार आए हमारे उनना का देसी खाना है ठीक है मैं पूरा इसलामबाद डूंड का रहा है मुझे देसी मिला ही नहीं मैंने गया यह क्या है यह हम इसलामबाद में रह रहे हैं और देसी खाना ही नहीं तो फिर मेरे दिमाग में है क्यों ना हम एक धीसी चीज को लाएं जो लोग भूल चुके हैं वो खाने जो हमने अपने गउं में खाये दें त्रडीशन को बापस जिन्दा करें और अल्ला का शुक्र है जब हमने ये स्टार्ट किया तो लोगों को इतना पसंद आने लगए और के लोग कॉल करने लगए क्या हमें बुलाएं तो कुछ दोस्त ये थे इनन की सिजेशन आई कर यार यही जगा बनाते हैं तो मैं दो अच्छा चलो बनाई लेते हैं वोल जाल्य वाल्य वोग इतना प्यार दे रहे हैं ! इतना प्यार दे रहे हैं कि आप स़ोच भी मिस्थी जबर्दसियों। वैसे आप Training को अब आप आप मीशार हैंyeshallा को सफरीति लिद्धा हो। का देरा इसमाइल खान वाली ही ऑपनी वो बोली वकास साब से कॉंटेक्ट वा फिर दॉक्साब से हुआ मोहिन भाइसे भी तरह बैठे हम गफे मार रहे हैं और मैं आपको दिखाता हूँ कि यह एक्छल सीम के इसकी में बात का रहा हूं यह इस तरफ चेक करो एक पूरी मिट्टी की जो दिवारे हैं एक ग्राउंड है और उ यहां पर इतनी डिशिज थे तक्रीबर टेन डिशिज का यह बढ़ रहा है और अब ही सारा कुछ बन रहा है अब मेकिंग चेक करते हैं अच्छा यहां पर सबसे पहली चीज जो हमारे पास है वकास यह क्या बन रहा है सामने मुझे ऐसा लग रहा है जिस तरह वो बीफ ब् उंधार थे हो इसमेल खन रहा हैं पर इसमेल खन रहा है तो सबसे है जए वहाज़ का सामने मुझे बता है अच्छा रहे वैसे वहार बढ़ बस मकणض रहा है तैसरो यह बढ़े मुझे अच्छा पहां इंसे प्धिलग ठोल पनम को आ क्या वर रहा है कोई यादा रही है नहीं पेंड़ रहा है यहां में लग रहा है तो यहां से हम जाएंगे किछल क्योंके किछल रेड़ीज मस्ट पाई बन रहे हैं जी पाई बन रहे हैं और यह बदा इतना खुबसूरत वेस्खोरट बाचे अच्छा मैं तक मुझे पर रहे मेहमान में बादा कुकिन एपल्के इंचार जिन सारे किचन दे निचार जिन एपल्के वेस्गोट तोसी मेनू देदे होना ते मज़ा आजएगा अचार जिन एक पर पाए और पूरा वह मतब स्टाइल है कि एक लकडी पर चीज बन रही है तो उसको आपको पता है अरोमा यह एक अलग होता है उसमें फील आती है होई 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 क्या बात है देसी मुर्गी त्यार हो गई है अचा यह देसी मुर्गी रेडी है यहां पर रेडी है ठीक है और यह पक्की देसी मुर्गी है जो हम मुर्गे मगवाते हैं देरसमयल खान से और मियामादी से ठीक है और यह आप त्यार हो गई है क्या यहां पे चाल रहा है लसी का महौल भाई भाई भी ने लसी चाल गुद के चीज़ बनाती है और उस ढपकेक बना दी त्गाओ बनादीया ना बना धी गुमारे ऑस रहतीया था जय। डाज बना है अगर जैसी कितना टाइम उग repertoire बनाती है वे भी बनाध मंकई की रोटी तियारोगे ये दि है ये छॉक वाले हैं ये हमें ऐन तो आपके आम्यूली इसको लाइटा किया जाएगा तो ये आपके सामें लाइब इसको बनाइगा भूल कि बागी दो एक सागम म Przyliब करेंगे कि अचुछ Alcohol अपनी फसल थी और हमने रात को कटवाई और हमने उसको बनाया अब भी मैंने कहा कि हमारे पाद धनिया ले आए तो वह फ्रेश वहां से काट के धनिया लेकर आए क्या महाल है यार इस जगह का जिस तरह वह मिट्टी के बरतन पड़े में और खाने पक रहे हैं और एक वही ग सुनाब एक अलागी महाल है एक अलागी फील है सुनाब जी वेसको टाका तो सुमाईयन है तुसरे यह ऐसी उनिपॉम है उन्हे ऐसी मुक्तान ही चुमगाई है अचा ठीक है वैसे पिंडी का कुई है इस तरह का सीने इक दवाम करतारपूर गये थे वहां पर भी इस तरह क बिढ़े है जी तरह किसे आचार जी यह यह निए जिए जी जी सबसे पहले हमारे पाए आने शुरू होगे उए यह जो एक फील आ रही है ना मित्टी के घड़ों के अंदर पाए सर्फ होंगे यह नेक्स आ गया जी हमारे पास अचार गोष्त अहां क्या फ्रेश किसम का अ जान दे उस्ताजी ओए होए होए यह आया जी देशी मुर्गा डल रहा है फुल बेस्तरीन करके ओए होए होए और यह जिस तरह भाई रेडी होगे थड़े देशी मुर्गे डाल रहे है इस ताइम उसकी एकलागी वह जो है रहा है उसकी देशी के देशी मुर्गे देशी मुर्गे लगा है यह जी देशी घी का ड़का लगा है साग के उपर वोए क्या बान वोए होए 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 हमारा ब्रट बफे रेडी है यह almost 10 dishes का buffet है, 10 dishes यहाँ पे है और 10 फिर आगे repeat हो गी है, सबसे पहली चीज हमारे पास आजाती है जिसके अंदर कीमा करेले यार मैं कहता हूँ कीमा करेले जार दागों में बांद के और यहाँ पूरा मिटी का कुझ्जा नजर आ रहा है क्योंके कुझ्जे बड़ी क्यूट होता है कुझ्जे कुझ्जे और यह बीच में देसी मुर्गा उसकी तरही और काफी time पकावत देगों के अंदर के तड़का, साग सर्गियों की सुगात, फिर हमारे पास आगी में एक सबजी, आगे हमारे पास आगया हलवा, पूरा येलो, येलो हलवा, हलवे के बाद आगे हमारे पास तीन, बड़े-बड़े, छाबा टोकरी, और सबसे पहले इसके अंदर हमारे पास है बाजरे की रोट माना जी से कहते हैं, जाचा माना और इसके बाद यह है पराठे, तवे के ओपर बेनेवे पराठे, बैसंग अधिन गया यह आया ज़ा बताएं मज़े रख़े हैं यह पोड़ियां भी है, क्या वाद है और फिर हमारे पास आजाता है लसी का काउंटर, इसमें मेथी लसी भी ह और लसी जिसना मैंने आपको पहले दिखाया कि उन्होंने इसमें इतनी जाग बनाई और हाथ से इसको जड़ा विकीतान अने और इनमें से एक मेथी है और एक नमकीन लसी है, क्या बात है, मेरा ख्याल है कि यह लसी से शुरू कर दिया जाए, यहां से बठाएंगे एक यह जो सीन है, मतब मिटी की दिवार और इसके आगे मिटी के बरतन नीचे जाल रहे कोईले और अंदर पड़ेवे खाने में इस सीन से, मतब यह इतना सेटिस्फाइंगे, मैं इसको देखी जा रहा हूं कि यार यह क्या वाइब है, क्या महौल है, और यहीं पर सारा खाना बन रहे हैं, वहां से आपके सामने खाना इस तना आया, अच्छा भई, मैंने यह एक मिटी की प्याली उठाई है, और इसमें सबसे पहले हम इसको लोड कर लेते हैं, पायों से, मैं ज़रा ढूंड रहा हूं बीच में से नली, जो भरी औ मिख से, एक बेतरीं जी बोटी मै अच्छा भूंड बाइए, मेरे मूझ पानी आ रहे है, असल मेरे को लोड लोड रही है, अच्छा नहीं जा रहे है अच्छा मैं सबसे पहले तो यह जी मकई की रोटी, और मकई की रोटी के साथ तड़का लगावा हमारे पास इस नहीं है साग पाई वैसे खाया जाते हैं हाथ से बोटियां तोड़ रहा हो बंदा और हो देसी मुर्गा यह आगए मेरे पास पिंक लीन मीट और बड़े नॉर्मल मसाले मसाले बहुत जादा नहीं है और को कैंची भड़ा है यहाँ है अभी लोड़ेट किसम के कीमा करे ले अभी भी वैसा ही है ना हर चीज का एक डिफरेंट तेस्ट हर चीज की एक अलग वो है बिल्कुर और गैनिक मसाले कम नमक थोड़ा कम वो चीजें उस तरह से फील आ रही है बिल्कुर आज ते हैं माना मंसाले कम और यह आए घ़ा हुआ अजा पास अचार गोश्ट इसको ऐसे पूरा डेप करके और लसी अगया जी यह मेरे कर अब पता नहीं मीठी है वह इंड वाले पील और नमकीन लसी और ऐसे जिस तरह चाटी की नमकीन लसी होती है अच्छा वही हम लोग अपना ब्रंच करके निकल चुके हैं 10 डिशेज का एक बफे और एक विलिज फील यह जो जगह थी यहां पर मैं फूड से ज्यादा यह कहूंगा कि यह एक एक्सपीरियंस के पैसे थे कि मतब जिस तरह से आप आ रहे हो आपको एक वाइब विलिज वा और उनमें मिट्टी के बरतन और वो वले खाने तो उसके लिए यह जगह काफी अच्छी है अगर खाने की मैं एक्जएक बात करूं तो उसमें अगर कोई लहोर कराची यह इस तरह के जो लोग हैं जो मसाले खाते हैं नमक खाते हैं तो वो वो चीजे उस फूड में है एक फूड है बढ़ हाँ उसमें टेस्ट में मेरे खाल है इसका जो टेस्ट है वो टार्गिट करता है इसलामबाद की ओडियंस को शाहिद मसाले काम खाते है या नमक खाते है उस तरह से बढ़ है आपकी अपनी चोईस है आप आकर ट्राइ करना चाते हो तो आपको जगह आपके पैसे पूरे करवाएगी आपको एक वाइब एक फील वो कंप्लीट आएगी बट फूड आपकी अपनी मर्जी है अगर ट्राइ करना चाते हो आपको देख कि अच्छा लगा तो आप आ सकते हो खेर इस वीडियो को यह पर खत्म करते हैं वीडियो पसंद आई हो तो